Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों न्यू प्रैक्टिस सेट का ये इकतालीसवां वीडियो है। जैसा कि दोस्तों मैं M P work two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and अन्य सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करा रही हूँ बिल्कुल फ्री में दोस्तों। एंड जैसे कि B P S C T R E four का कहा जा रहा है कि उसमें सीट अच्छा खासा रहेगा, लेकिन Physical Education का कितना रहेगा ये नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन आएगा जल्द ही, एग्जाम भी जल्दी ही होगा, तो आप तैयारी करते रहिए तभी आपको सफलता मिलेगी। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है कि प्रथम श्रेणी का उत्तोलक बढ़ाने में के योग्य होता है। तो जैसे कि आप जानते हैं प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ है एफ ए आर तीन सौ बारह, यानी कि प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में एक्सेस बीच में होता है फोर्स और रेसिस्टेंस के। द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है एक्सिस और फोर्स की। तृतीय श्रेणी के उत्तोलक में फोर्स बीच में होता है एक्सिस और रेसिस्टेंस की। और प्रथम प्रकार के उत्तोलक को हम संतुलन का लीवर कहते हैं, द्वितीय प्रकार के उत्तोलक को हम बल का लीवर कहते हैं और तृतीय प्रकार के उत्तोलक को गति का उत्तोलक कहते हैं। हमारे मानव शरीर में सबसे ज़्यादा पाई जाती है तृतीय प्रकार का उत्तोलक। तो यहाँ भी पूछा है प्रथम श्रेणी का उत्तोलक बढ़ाने में के योग्य होता है, तो जो प्रथम श्रेणी का उत्तोलक होता है वह बल तथा गति दोनों बढ़ाने के योग्य होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, जैसे कि प्रथम प्रकार के उत्तोलक में हमारे जैसे कि तराजू हुआ, कैंची हो गया, शीशा झूला हो गया, बच्चों का झूला, और इसके हमारे बॉडी में एग्जाम्पल है एक्सटेंशन ऑफ फोर आर्म यानी कि बाह को फैलाना प्रथम प्रकार का उत्तोलक में आएगा। एंकल फ्लेक्शन आएगा, सिर का आगे पीछे झुकाना, वॉलीबॉल में स्मैश करना और वी सीटअप, ये सभी प्रथम प्रकार के उत्तोलक के एग्जाम्पल होंगे। द्वितीय प्रकार के उत्तोलक जिसमें भार बीच में होता है असिस्टेंस, इसमें सरौता, कूड़ा उठाने वाली मशीन, नींबू निचोड़ने का मशीन आदि आएगा। बॉडी में एग्जाम्पल होगा प्लांटर फ्लेक्शन जो पंजों के ऊपर उठना होता है, एंड डिप्स यानी पुशअप लगाना, जबड़े का खुलना बंद होना, एंड बास्केटबॉल और वॉलीबॉल पंजे से जंप लगाना, ये सभी द्वितीय प्रकार के उत्तोलक के एग्जाम्पल हैं। तृतीय प्रकार के उत्तोलक में जिसमें फोर्स बीच में होता है, जैसे नाव चलाना, बेलचे से मिट्टी उठाना। हमारे बॉडी में एग्जाम्पल है arm flexion, thigh flexion, hamstring curl, घुटने का मुड़ना, सीटअप, हाथ को ऊपर उठाना। ठीक है, ये सभी हो जाएंगे तृतीय प्रकार का उत्तोलक।
क्वेश्चन नंबर टू है, गति के तीसरे नियम को ऐसे भी जानते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं न्यूटन ने गति के तीन नियम दिए हुए हैं। इन्होंने सोलह सौ सतासी में अपने प्रिंसिपिया पुस्तक में गति के तीन नियमों का प्रकाशन किया। ये भी पूछ सकता है किस सन में किया। और इन्होंने प्रथम नियम इनका है जड़त्व का नियम, जिसे हम जड़ता का नियम, अकर्मण्यता का नियम, law of inertia, law of Galileo का नियम भी कहते हैं। द्वितीय प्रकार के नियम को संवेग का नियम या त्वरण का नियम, law of acceleration, law of momentum, law of motion, बल के प्रतिफल का नियम, परिणामी बल का नियम आदि नामों से जानते हैं। तीसरी प्रकार का इनका गति का नियम है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, जिसे हम action reaction, law of counter force, law of principal reciprocal action आदि नामों से जानते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, law of action and reaction. Question number three है, प्राचीन ग्रीस में तीरंदाजी शिक्षक जाने जाते थे। तो दोस्तों प्राचीन ग्रीस में पूर्व एथेंस काल में जो तीरंदाजी शिक्षक होते थे, धनुर्विद्या सिखाते थे, उनको टोक्सोटोज बोला जाता था। एंड जो अस्त्र शस्त्र चलाने की शिक्षा देते थे उस अध्यापक को होलोमैचोज बोला जाता था। जो भाला या जवलिंग का प्रयोग करने वाले अध्यापक को एकोनटिस्टिस बोला जाता था। बॉल का प्रयोग करके शिक्षा देने वाले शिक्षक को स्फेरिस्टिस बोला जाता था। एंड पेलेस्ट्रा एक व्यायामशाला होता था जिसमें कुश्ती और मुक्केबाजी एंड जिम्नास्टिक दिखाई जाती थी। पेलेस्ट्रा के जो शिक्षक होते थे उसे पेड्रो ड्राइव बोला जाता था। संगीत संबंधी विद्यालय को डिडास्केलियम बोला जाता था। कुश्ती और मुक्केबाजी के मिश्रित खेल को पैनेक्रेशन बोला जाता था। पूर्व एथेंस काल में कीचड़ स्नान यानी मड बाथ काफ़ी प्रचलित होता था। एथेंस में जो गरीब लोगों की व्यायाम करने की स्थान को लाइसोसॉर्गस बोला जाता था। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में से कौन सा आसन अधोमुख प्रोनाइन स्थिति में किया जाता है? अधोमुख प्रोनाइन स्थिति यानी कि प्रोनेशन जो स्थिति होता है, पेट के बल लेटना और जमीन जो हथेलियाँ होती हैं जमीन को ओर फेस करेंगी तो ये। और सुपाइन पोजीशन क्या होता है, हम पीठ के बल लेटते हैं, हमारी हथेलियाँ आसमान की ओर फेस करती हैं। तो यहाँ पे उदरासन, सर्वांगासन, शवासन ये सुपाइन पोजीशन में यानी पीठ के बल लेट के किया जाता है, जबकि शलभासन जो है ये आपको प्रोलाइन पोजीशन पेट के बल लेट के किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से एक अच्छे नेता के गुण कौन से नहीं हैं? तो दोस्तों एक अच्छे नॉलेजेबल होना चाहिए यानी ज्ञानवर्धक होना चाहिए एक अच्छा नेता, उसका अच्छा व्यक्तित्व होना चाहिए, he should have a good personality and वह एक अच्छा व्यवस्थापक तथा प्रबंधक कर्ता होना चाहिए, he should be a good administrator and manager, ये सभी गुण होना चाहिए, बट वह अनन्य शासक नहीं होना चाहिए, याद रखिए।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, योगासनों द्वारा निम्न शारीरिक स्वास्थ्य का कौन सा घटक अच्छा विकसित होता है? Which of the following components of physical fitness is best developed by yogasana? तो दोस्तों योगासन से जब भी मैं बोली हूँ कि जब भी योगासन की आसनों की बात आए, शरीर में फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है। क्या बढ़ती है योगासनों से? फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन। क्वेश्चन नंबर सेवन है, ड्रिबलिंग शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो दोस्तों ड्रिबलिंग शब्द का प्रयोग बास्केटबॉल में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट है, फुटबॉल से संबंधित शब्द कौन सा है? दोस्तों इसे फुटबॉल से संबंधित फ्री किक है। जैसा कि मैं बताती हूँ हमेशा कि जहाँ पे किक शब्द आए वो सभी किक शब्द जो है फुटबॉल से ही संबंधित रहेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हिस्टीरिया रोग सामान्यतः किस वर्ग में आता है? तो दोस्तों हिस्टीरिया रोग जो है यह उन महिलाओं को होता है, ये ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, जवान महिलाओं को, यंग वुमेन को यह रोग ज़्यादा होता है। इसको वातोत्पाद या हिस्टीरिया रोग कहते हैं, ठीक है। जो युवा अवस्था में होती हैं उनमें, इसमें भी वैसी महिलाएं जो अविवाहित होती हैं उनमें होता है ज़्यादातर। क्वेश्चन नंबर दस है कि पोलियो के टीके की खोज किसने किया था? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं इसमें अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किसका खोज किया था? उन्नीस सौ उनतीस में पेनिसिलिन की खोज किया था, पेनिसिलिन। आप अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है इंग्लैंड के निवासी थे। एंड रॉबर्ट कोच जो है किसकी खोज किए थे? तो उन्होंने उन्नीस सौ छिहत्तर में चेचक के टीके की खोज किए थे, जो भी इंग्लैंड के निवासी ही थे, ठीक है। एंड आपके एडवर्ड जेनर जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में, सॉरी दोस्तों, बैक्टीरिया की खोज, टीबी की बैक्टीरिया की खोज रॉबर्ट कोच ने किया था। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज किया था, ठीक है, चेचक के टीके की खोज। एंड यहाँ पे अब बचे कौन? जॉन लॉक। तो पोलियो के टीके की खोज किसने किया दोस्तों? तो जॉन लॉक ने किया उन्नीस सौ चौवन में पोलियो के टीके की खोज जॉन लॉक ने किया, जो संयुक्त राज्य अमेरिका के निवासी थे। और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने उन्नीस सौ उनतीस में पेनिसिलिन की खोज की थी, इंग्लैंड के निवासी थे। टीबी के बैक्टीरिया की खोज किया था रॉबर्ट कोच ने, और एडवर्ड जेनर ने उन्नीस सौ छिहत्तर में चेचक के टीके की खोज किया था, जो इंग्लैंड के निवासी थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? In which organ does most of the digestion take place in the human body? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जो हमारा भोजन होता है, जैसे ही हम मुख में लेते हैं, मुख में लेते ही पाचन प्रारंभ हो जाता है। काहे से? क्योंकि हमारे जो मुख में सैलिवरी ग्लैंड्स होती हैं, लार ग्रंथियाँ, उससे टायलिन नामक एंजाइम स्रावित होता है और वो हमारे कार्बोहाइड्रेट को, स्टार्च को पाचन में सहायक होता है। यानी पाचन का प्रारंभ मुख से ही हो जाता है, लेकिन भोजन का पूर्ण पाचन और पूर्ण अवशोषण कहाँ पे होता है? तो छोटी आंत में होता है। तो यहाँ पे छोटी आंत आपका स्मॉल इंटेस्टाइन राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, चीन का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? Which is the national game of China? दोस्तों चीन का राष्ट्रीय खेल टेबल टेनिस है। चीन का राष्ट्रीय खेल टेबल टेनिस है। और क्रिकेट जो है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल है। फुटबॉल ब्राजील का राष्ट्रीय खेल है। रग्बी फुटबॉल न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय खेल है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, गोल्फ में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों गोल्फ में खिलाड़ियों की संख्या किस खेल कैसे खेला जा रहा है उस पर निर्भर करता है, तो कई व्यक्ति एक साथ खेलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किस द्रव की एकत्रित होने पर मांसपेशियों में थकान का अनुभव करने लगते हैं? ठीक है, accumulation of which fluid causes muscles to feel tired, तो ये होता है आपका लैक्टिक एसिड। जैसा कि आप जानते हैं, यदि पेशियों को निरंतर उद्दीप्त यानी कि कार्य किया जाता है तो आरंभ में वे शीघ्र संकुचित होती हैं, लेकिन उनमें जल्दी ही शिथिलन हो भी, हो, भी होने लगता है, परंतु धीरे धीरे उद्दीप्त ग्रहण करने में अधिक समय लगता है तथा संकुचन एवं शिथिलन में भी अधिक समय लगता है। इसके अतिरिक्त संकुचन बल भी कम हो जाता है। अंततः ऐसी स्थिति भी आती है जब पेशी तंत्र संकुचन बंद कर देते हैं, क्योंकि जितना जो है शुरुआत में तो ऑक्सीजन हमारे शरीर में जो होता है आपका एटीपी, उससे ऊर्जा मिलती है, इंस्टेंट एनर्जी, और ऑक्सीजन जो है जैसे जैसे हम निरंतर कार्य करने लगते हैं तो ऑक्सीजन के द्वारा ऊर्जा बनती है, तो ऊर्जा बनाने के लिए जितनी ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उतना ऑक्सीजन बॉडी को नहीं मिल पाता, और जिससे ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में वो ऊर्जा बनाने लगता है तो ऊर्जा न बन करके लैक्टिक एसिड बनने लगता है, जो हमारे शरीर में थकान का अनुभव कराती है। ठीक है, तो यह स्थिति पेशी में अधिक लैक्टिक अम्ल के जमा होने से होती है। तो यह स्थिति को सेकेंड विंड भी कहते हैं, जब हमारा जो पूरा शक्ति खत्म हो जाता है, लगता है कि अब हम नहीं कर पाएंगे, सेकेंड विंड होता है। तो इसको कुछ समय के लिए अगर आराम दिया जाता है, रेस्ट दिया जाता है, तो वह पुनः पहले वाली स्थिति में आ जाती है, तो उसे हम सुपर कंपनसेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ब्रेन की बीमारी को पहचाना जाता है। तो दोस्तों जैसा कि मैं कल बताई थी वीडियो में कि जो ईसीजी और ईईजी दो होता है और एक केईजी भी होता है, ईकेजी भी होता है। तो ईसीजी होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, जो हमारे हृदय की जितने भी अनियमितताएं होती हैं उसको पता लगाने के लिए यूज किया जाता है, जबकि ब्रेन की बीमारी की पता लगाने के लिए या ब्रेन की अनियमितताओं को पता लगाने के लिए ईईजी यानी इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, भारत में दूसरी बार एशियाई खेल कौन से वर्ष में कराए गए थे? दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं एशियाई खेल जो है दूसरी बार भारत में उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली में किया गया था, जबकि एशियाई खेल का प्रथम आयोजन जो है एशियाई खेल के पितामह जीडी सोंधी को बोला जाता है। जिस प्रकार आधुनिक ओलंपिक खेल के पितामह बैरन पियरे डी कुबर्टिन को बोला जाता है, उसी प्रकार एशियाई खेल को शुरू करने का श्रेय है आपको जीडी सोंधी को। प्रथम एशियाई खेल उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में शुरुआत किया गया था और दूसरी बार नई दिल्ली में भारत में हुआ नौवां एशियाई खेल उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली में। इसका शुभंकर था अप्पू हाथी और शुभंकर का भी एशियाई खेल में शुरुआत हुआ था। एंड आपका जो 2022 का एशियाई खेल था, उन्नीसवां एशियाई खेल, वो 2023 में संपन्न हुआ हुआंगझोउ चीन में, जिसमें आपका भारत का चौथा स्थान आया। भारत ने 107 पदक जीता था और 28 स्वर्ण, अड़तीस रजत, इकतालीस कांस्य पदक। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सफ़ेद रक्त कण का मुख्य कार्य क्या है? The main function of white blood cells. तो व्हाइट ब्लड सेल्स को हम ल्यूकोसाइट भी बोलते हैं। यह हमारे शरीर में जो है प्रोवाइड इम्यून इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को धारण करता है, प्रदान करता है, बैक्टीरिया से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, इंसुलिन एक प्रकार का है। तो दोस्तों इंसुलिन जो है एक प्रकार का क्या है? हार्मोन है, जो कहाँ से स्रावित होता है? आग्नाशय यानी पैंक्रियाज के लैंगरहैंस दीपिका की बीटा कोशिका से स्रावित होता है, जो यह क्या करता है? भोजन को ऑक्सीडेशन में सहायता करता है एंड ये ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है। जैसे कि इंसुलिन की जब कमी हो जाती है तो यह ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित नहीं कर पाता है, भोजन का ऑक्सीडेशन भी नहीं कर पाता है, जिससे क्या होता है कि जो शर्करा होती है उसकी मात्रा रक्त में बढ़ जाती है, जिसे हम हाइपरग्लाइसीमिया या डायबिटीज़ कहते हैं। यदि इसकी मात्रा, इंसुलिन की मात्रा कमी होने पर हाइपरग्लाइसीमिया या डायबिटीज़ कहते हैं। यदि इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है, तो ज़्यादा मात्रा में ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करने लगता है, जिससे रक्त में शर्करा की मात्रा कम हो जाती है, जिसे हम हाइपरग्लाइसे हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। हाइपो का मतलब कम, हाइपर मतलब ज़्यादा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एड्स का कारण है। तो दोस्तों ये वायरस से फैलता है, एच I V virus से, आप सबको पता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, खेल शरीर के लिए आवश्यक है, क्यों आवश्यक है? Sports are necessary for the body because. तो दोस्तों स्पोर्ट्स से हमारा इट डेवलप द बॉडी यानी कि शरीर का विकास होता है, ठीक है, फ्लेक्शन एक्सटेंशन मोमेंट्स होता है, ठीक है, कंट्रक्शन और होता है जिससे ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, तो शरीर का विकास होता है। इससे मानसिक शांति भी मिलती है, हमारे मस्तिष्क की तरफ ज़्यादा ब्लड का फ्लो होता है, मानसिक शांति मिलती है। इससे सहन शक्ति बढ़ती है, इंक्रीज स्टेमिना, एंडोरेंस। तो ऑल ऑफ द एबव यानी कि उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, नायडू ट्रॉफी का संबंध है। दोस्तों नायडू ट्रॉफी या सीके नायडू ट्रॉफी दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। नायडू ट्रॉफी आपका शतरंज से रिलेटेड है, जबकि सीके नायडू एक क्रिकेटर थे तो उनके नाम पर सीके नायडू ट्रॉफी रखा गया है, तो क्रिकेट से है CK Naidu trophy. Question number बाईस है, भारत की तरफ से एक दिवसीय क्रिकेट में किसने सबसे अधिक शतक लगाए हैं? Who has scored the most centuries as in ODI cricket for India? तो सबसे अधिक शतक लगाने वाले एक दिवसीय में हैं आपके सचिन तेंदुलकर, जिन्हें मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर ने मास्टर ब्लास्टर की उपाधि भी दिया गया है। सचिन ने उनचास शतक एक दिवसीय क्रिकेट में लगाए लगाए हैं। इसके अलावा सचिन ने टेस्ट क्रिकेट में इक्यावन शतक लगाए हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, किसके नेतृत्व में भारत ने वर्ल्ड कप 2011 का विश्व कप जीता था? तो दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी के नेतृत्व में 2011 का वर्ल्ड कप जीता था, जबकि 2019 में जो हुआ था उसमें भारत हार गया था, इंग्लैंड जीत गया था। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, डीएनए में उपलब्ध कौन सा यौगिक अमीनो अम्ल नहीं बनाता? कौन सा यौगिक अमीनो अम्ल नहीं बनता? Which component present in DNA does not form an amino acid. तो दोस्तों जैसा कि गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स में सैकड़ों और हजारों की संख्या में पाए जाने वाले जीन यानी डीएनए के बने होते हैं। जीन किसके बने होते हैं? डीएनए के। जो क्रोमोसिन होता है हिस्टोन और डीएनए प्रोटीन से बना होता है, डीएनए से जीन का निर्माण होता है और डीएनए जो है अनुवांशिकता का वाहक होता है। और असंख्य छोटे छोटे इसमें न्यूक्लियर अणुओं के रासायनिक संयोग से बना होता है। डीएनए जो जिसका फुल फॉर्म है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, ये अनुवांशिक लक्षणों का वाहक होता है। डीएनए में चार प्रकार के आधार यानी बेस पाए पाए जाते हैं। कौन कौन से? एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन। याद रखिएगा डीएनए में कितने प्रकार के बेस पाए जाते हैं? चार प्रकार के, एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन। ठीक है, डीएनए की रचना का नियम है कि एडिनिन हमेशा थाइमिन के साथ रहता है और गुआनिन साइटोसिन के साथ रहता है, जोड़े बनाता है। टायरोसिन डीएनए का यौगिक नहीं है, तो यहाँ पे टायरोसिन जो है डीएनए का यौगिक नहीं है, जबकि एडिनिन, गुआनिन, सिस्टो, सिस्टोसिन और थाइमिन है। याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्न में से कौन सा सही है? तो दोस्तों इतना पढ़ने से अच्छा है मैं डायरेक्ट आंसर ही बता देती हूँ। यहाँ पे पच्चीस का जो है सी आपका सही है, शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध किया जाता है। ठीक है, all blood in the body is purified through the kidneys. दोस्तों किडनी के द्वारा ब्लड को फिल्टर किया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि मानव शरीर में जो संपूर्ण रक्त किडनी के द्वारा शुद्ध किया जाता है, यह रक्त में फॉस्फेट, नाइट्रोजन यौगिक, यूरिया, यूरिक अम्ल को पृथक करता है। यह रक्त में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अर्थात पीएच मान को भी स्थायी बनाए रखता है। किडनी जो है रक्त के परासरणी दाब यानी हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर तथा उसकी मात्रा का नियंत्रण करता है। किडनी रुधिर तथा ऊतक द्रव्य में जल एवं लवणों की मात्रा को निश्चित करके रुधिर दाब बनाए रखता है। एंड ऑक्सीजन की कमी होने पर एरिथ्रोपोइटिन नामक हार्मोन द्वारा लाल रुधिर कणिकाओं के तेजी से बनने में सहायक होता है। किडनी कुछ पोषक तत्वों के और अविशेष भाग जैसे शर्करा, अमीनो अम्ल आदि का निष्कासन भी करता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सूक्ष्म जीवाणु को देखा जा सकता है। तो दोस्तों micro organism can be seen by, तो बैक्टीरिया यानी सूक्ष्म जीवाणुओं को हम कंपाउंड सूक्ष्मदर्शी यानी कंपाउंड माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। यानी कंपाउंड माइक्रोस्कोप के द्वारा वस्तुओं के आकार को कई गुना बड़ा बढ़ाकर देखा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है और इसका सबसे अच्छा स्रोत यहाँ पे आंवला है, जबकि ये आंवला जो है सबसे अच्छा स्रोत होता है। एंड आपका इसकी कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है और रक्त स्राव की प्रवृत्ति, घावों का देर से भरना हो जाता है, यानी घाव को भरने में सहायक होता है। मसूड़ों में खून बहने लगता है इसकी कमी से। इसका स्रोत खट्टे वाले फल जैसे कि खट्टे रसदार फल जैसे नींबू, संतरा, चीकू, आंवला, अमरूद, टमाटर, पत्तेदार सब्जियां और अंकुरित अनाज होते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, सूक्ष्म जीवाणु के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो ये जीवित और मृत की सीमा रेखा पर होते हैं। नहीं दोस्तों, जो वायरस होते हैं वो जीवित और मृत की सीमा रेखा पर होते हैं, बैक्टीरिया नहीं। ये वनस्पति और जानवर की सीमा रेखा पर होते हैं, नहीं ये वायरस होते हैं। एक फूल देने वाली, फल देने वाली वनस्पति की सीमा रेखा पर होते हैं। तो यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं दोस्तों, ये सभी जो विशेषताएं हैं वायरस की हैं, सूक्ष्म जीवाणु की नहीं है।
क्वेश्चन नंबर उनतीस है, हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? Which of the following minerals is necessary to control the heart beat? दोस्तों इसके लिए हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने का खनिज आवश्यक है पोटेशियम। ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा हुआ था टी आर ई फोर में BPSC कि जल संतुलन कौन बनाता है, तो पोटेशियम वहाँ पे राइट माना है। ठीक है, तो पोटेशियम जो है हृदय की धड़कन और नाड़ी संस्थान के कार्यों को संचालित करता है। मांस, मछली, अनाज, फल, सब्जियां इत्यादि इसके स्रोत होते हैं। सोडियम जो है क्या करता है, सोडियम रक्तदाब नियंत्रित करने में सहायक होता है तथा यह जल का संतुलन बनाए रखता है। तो दोस्तों जैसे कि जल संतुलन सोडियम बनाए रखता है, बट वहाँ पे ऑप्शन में अब टी आर ई फोर में पोटेशियम को राइट माना है, तो दोनों बनाते हैं, पोटेशियम को यहाँ पे राइट मान लिया है। लवण तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो सोडियम के स्रोत होते हैं मा-, मांस, मछली, अंडा, दूध सोडियम के अच्छे स्रोत हैं। और जो लोहा होता है, आयरन, आपको पता है कि मानव की पौष्टिक भोजन का अनिवार्य तत्व होता है और लोहा से रक्त का हीमोग्लोबिन बनता है जो शरीर के ऑक्सीजन का संवाहक होता है। इसकी कमी से अरक्तता यानी कि एनीमिया रोग हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्न जोड़ों में किसका सुमेल नहीं है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं निमोनिया, यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि निम्न जोड़ों में किसका सुमेल सही है, सही वाला आपको ढूंढना है। निमोनिया जो है वो फेफड़ों को प्रभावित करता है, तो यही आपका सही है। उसके अलावा जो मोतियाबिंद होता है ये आँख से रिलेटेड बीमारी है। पीलिया जो है यकृत को प्रभावित करता है। मधुमेह जो है आपका अग्नाशय से निकलने वाली ग्रंथि जो बीटा कोशिका होती है उससे जो इंसुलिन स्रावित होता है उसकी कमी से होता है, तो ये सभी गलत हैं। अब ऑप्शन नंबर ए राइट है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, कौन सा युग्म में सुमेलित नहीं है? तो लंदन ओलंपिक 1908 सही है, बर्लिन ओलंपिक 1936 ये भी सही है, मास्को ओलंपिक 1980 ये भी सही है, क्योंकि टोक्यो ओलंपिक 1964 में हुआ था, ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, राष्ट्रमंडल खेलों के विषय में क्या सही नहीं है? तो दोस्तों देखते हैं, प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन 1936 में किया गया था, ये सही है। एंड प्रथम राष्ट्रमंडल खेल हैमिल्टन कनाडा में आयोजित हुआ था, ये भी सही है। प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन हर पाँच वर्ष बाद किया जाता है, नहीं दोस्तों हर चार वर्ष बाद किया जाता है, ये गलत है। एंड डी है, प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों में ग्यारह देशों ने भाग लिया था, ये भी सही है। तो यहाँ पे गलत क्या है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। तो जैसे कि आपको पता है कि प्रथम राष्ट्रमंडल खेल हैमिल्टन कनाडा में हुआ था एंड बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ था एंड तेईसवां आपका संपन्न होगा विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, भारत ने किस युग में, युग वर्ष में एशियाई खेलों का आयोजन किया था? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में हुआ था और उन्नीस सौ बयासी में। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, पोलो खेल के मैदान की लंबाई कितनी होती है? दोस्तों पोलो खेल के मैदान की लंबाई 300 गज और चौड़ाई 200 गज होती है। यहाँ पे 300 गज आपका लंबाई राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये था आज के सेशन में चौंतीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।